हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। और राइट To Know के इस चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपना ESIC activation process आप कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको जाना होता है E S I C dot G O V dot in के पोर्टल पर, और यहाँ पर जब आप एम्प्लॉय का पोर्टल खोलेंगे तो आपको इस अकॉर्डिंग यहाँ पर पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको जाना होता है साइन अप वाले ऑप्शन पे, और जहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके पास साइन अप का प्रोसेस का जो है पेज ओपन हो जाता है। लेकिन उससे पहले आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपके पास आपका ESIC number होना चाहिए। अगर नहीं है तो अपने एम्प्लॉयर से कांटेक्ट करें और अपना ESIC number ले लें। उसके बाद आप साइन इन का साइन अप का जो प्रोसेस है वो पेज जो यहाँ पर आपके सामने नज़र आ जाता है, जहाँ पर हमें डालना होता है इंश्योरेंस नंबर, और उसके बाद यहाँ पर हमें डालनी होगी आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है वो हमें यहाँ पर डालना है। उसके बाद यहाँ पर हमें डालना होता है अपना मोबाइल नंबर, आपका जो भी नंबर ESIC number के साथ जो अटैच है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद जो इमेज में जो यहाँ पर आपको कैप्चे शो हो रहा है वो यहाँ पर आपको फिलअप करना होता है। दूसरी बात यह कि आपको यहाँ पर लैंग्वेज जो यहाँ पर है डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिल जाती है, तो जिस लैंग्वेज में आप कंफर्ट हैं उस लैंग्वेज को सेलेक्ट करके आप यहाँ जो साइन अप का जो प्रोसेस है उसे फॉलो अप कर सकते हैं। तो डिटेल भरने के बाद हमें साइन अप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चला जाता है। ओटीपी आप जो जनरेट कर सकते हैं मैक्सिमम थ्री टाइम्स कर सकते हैं, और एक जो ओटीपी है करीबन आपका 10 मिनट तक जो है वो वैलिड रहता है। और चलिए तो अभी फ़िलहाल यहाँ पर हम जैसे ही ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई करेंगे तो उसके बाद हमें यहाँ पर अपना एक पासवर्ड जनरेट करना होता है। तो पासवर्ड अल्फान्यूमेरिक की में आपको क्रिएट करना है, उसके बाद इसे हम यहाँ पर सबमिट कर देंगे। तो सबमिट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि password updated successfully, click here to login, यानी कि आप लॉगिन वाले पेज पर दोबारा जाके अपना अब जो activation process है वो आपका कंप्लीट हो चुका है और आप अपनी डिटेल को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो अभी हम मेन पेज पर जाएंगे और यहाँ पर अपनी जो यूज़र नेम में डालना होता है आपको अपना ESIC number और जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया है और कैप्चे। कैप्चे के बाद आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे और लॉगिन करने के बाद आपका यहाँ पर प्रोफाइल आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। उसी को आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर इंश्योर पर्सन के कुछ ऑप्शंस और आपके कुछ वैल्यू एडेड सर्विसेज भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो इसी सिंपल से स्टेप्स को आप फॉलो करके अपना ESIC activation कर सकते हैं और आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आपको मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।